Hello Everyone, Welcome to my YouTube Channel इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो अभी आपको लेक्चरर की विकेंसी देखने को मिलने वाली है उसके बारे में और कंड़क्टर के एक्जाम के बारे में बहुत सारे सवाल आते रहते हैं तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे तो दो दिन पहले जो आप रोजल्ट देखने को मिला हमें जो कि लोग से बायोग शिमला ने जारी किया असिस्टेंट प्रोफेसर कमर्स का और इसके साथ ही जो college cadre की assistant professor की बहुत सारी advertisement हमें देखने को मिली थी तो इसके साथ ही पूरी जो assistant professor अलग-लग subject की सारी भरतियें complete होती है 538 ये total vacancy advertised हुई थी और इनकी जो totally process है वो complete हो चुकी है तो अब expected है कि Monday या Tuesday को जो है वो lecture school cadre की जो vacancy है उसके advertisement हमें देखने को मिल सकती है तो अब जो है वो बड़ी भरती lecturer की ही रहने वाली है जिसमें की 585 total vacancy है और इसका जो break up है वो भी मैं आपके साथ share कर चुका हूँ इसके बाद ही conductor जो HRTC के लिए conductor की vacancy निकाली थी हम इरपूर ने इन पोस्टों का advertise करा था फिर इसके बाद शिमला मतलब लोग से वायोग शिमला की तरफ से आपको अलग लग notification भी देखने को मिली तो अभी news निकल के आ रही है कि मतलब लोग से वायोग शिमला ने तो center भी बना दियों कि कहां पर exam करवाने है लेकिन जब तक सरकार की तरफ से उनको approval नहीं मिलेगा सरकार उनको नहीं बोड़ेगी कि आप exam conduct करवाईए तब तक वो exam conduct नहीं करवाईएंगे सरकार ने क्यूं hold पे किया हुआ है conductor भरती को वो अभी तक किसी को नहीं पता है और एक बात ये भी है कि जो driver की भरती होनी थी HRTC में उसको भी बीच में रोक दिया गया तो क्या reason है किस बज़े से ये चीज़ें हो ये वो किसी को पता नहीं है लेकिन ये चीज़ दन है कि conductor भरती तो हिमाचपतेस Public Service के में से शिमला ही करवाएगा और हो सकता है जल्दी आपको ये भरती देखने को मिल जाए क्योंकि लगातार इसकी जो है वो नोटिफिकेशन है हाई बनी रहती है बाकी भरतीयों का तो कोई पूछ भी नहीं रहा है कि उनका क्या होगा कहां पे वो पहुंची है और वो भरतीयां आपको हिमाचा बदेश राज्य चेहन आयोक के मादिम से अब देखने को मिलेगी जब भी वो बनेगा उसके उपर भी एक डेडिकेटर वीडियो आईगी जिसमें की कमिटी के उपर हम बात करेंगे कि अब कितना समय लग सकता है कि क्या फाइदा है बेट करके जल्दी हमें विकैंसी देखने को बहुत सारी चीज़ों के उपर हम उस वीडियो में बात करेंगे और यहां पर हाई कोड की तरफ से जो स्टैनोग्राफर की 78 विकैंसी है उनकी जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुकी है तो यहां भी आप देख सकते हो अगर आप एलिजीवल हो तो कुछ इस तरह से यह प्रोसेस है तो अब देखते हैं कि कब तक lecture की advertisement आती है और नया notice हमें देखने को मिलता है वैसे तो अब conductor exam में सिर्फ जो है वो इसमें exam date announce होगी उसके बाद अभी syllabus में भी यहां पर doubt है देखते हैं क्या होता है वैसे तो syllabus वही रहेगा जो class 3 के लिए अपरेल के महीने में ही माचब अदेश पब्रीक सर्विस के मिशें शिमलाने नए business rule डाले थे उसके हिसाब से अब आपको exam देखने को मिलेंगे अब बेटनरी officer में भी आपने देखा कि उसी syllabus को implement किया गया बाकी स्क्रिकार्टिंग कोई भी और अपडेट आएगी तो जुरूर मैं आपके साथ शेयर करूँगा आपको आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो वीडियो को like, comment, share कर सकते हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फ़र्दा न्यू अपडेट के दिए